इस वीडियो में हम लोग quicksort का एनालिसिस कर रहे होंगे और ये देख रहे होंगे कि quicksort में best case, worst case और average case में क्या होता है। तो अगर मैं यहाँ पर एक एरे मान लूँ और एक एरे को मानने के बाद यहाँ पर मैं कुछ एलिमेंट्स डाल दूँ, तो मैं यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को worst case की बात बताऊँगा, worst case की कहानी सिखाऊंगा quicksort की, ठीक है, कि worst case आपका कब होता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि जो worst case है quicksort का वो तब होता है जब आपके एलिमेंट्स ऑलरेडी सॉर्टेड होते हैं, ठीक है, ऑलरेडी सॉर्टेड एलिमेंट्स। तो जब ऐसा होता है तब आपका quicksort का worst case होता है, ठीक है। तो ऑलरेडी सॉर्टेड एलिमेंट्स में आपको worst case देखने को मिलता है quicksort का। ऐसा क्यों होता है इसकी चर्चा मैं आप लोगों से करता हूँ, ठीक है। मान लो एक ऑलरेडी सॉर्टेड एलिमेंट्स का मैं एक एरे ले रहा हूँ, इसमें मैं ले रहा हूँ वन, इसमें मैं ले रहा हूँ टू, इसमें मैं ले रहा हूँ फोर, इसमें मैं ले रहा हूँ एट और मैं उसके बाद इसमें ट्वेल्व ले रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं इस पर quicksort लगाता हूँ तो मैं सबसे पहले पिवट मानूंगा किसको, मैं पहले एलिमेंट को पिवट मान लूँगा, ठीक है। यहाँ पर मैं पिवट मान लूँगा इसको और इसको मैं कुछ इस हिसाब से रखने की कोशिश करूँगा सच that, such that ये जो है अपनी जगह पर आ जाए, ओनली टू रियलाइज कि ये अपनी जगह पर ऑलरेडी है। तो मैं इसको मूव नहीं करूंगा और मुझे पता चलेगा कि ये ऑलरेडी अपनी जगह पर है। ऐसा जानने के बाद, ऐसी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद मुझे पता चलेगा कि मैं अपने एरे को दो में स्प्लिट कर रहा हूँ, एक तो ब्लैंक एरे में जिससे मुझे कोई मतलब नहीं है और एक दूसरा सब एरे जो कि दो, चार, आठ और बारह है, ठीक है। तो इसमें मैंने पार्टीशनिंग लगाई, ठीक है, इसमें भी मैं पार्टीशनिंग लगाऊंगा, पार्टीशनिंग एल्गोरिदम लगाऊंगा, ठीक है। तो पार्टीशनिंग एल्गोरिदम जो है उसके बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले कि उसकी time complexity क्या है। लेकिन उससे भी पहले मैं ये देख लेता हूँ कि पार्टीशनिंग एल्गोरिदम मैं कितनी बार लगाऊंगा। फाइनली मैं एक बार और इसी चीज़ को रिपीट करूंगा, इसको पिवट मान के, और जब मैं इसको पिवट मानूंगा तो क्या होगा कि ये अपनी जगह पर रहेगा, अपनी जगह से हिलेगा नहीं। फिर से मैं इसको दो सब एरेज में तोड़ रहा हूँ, एक सब एरे होगा चार, आठ और बारह, और इसके लेफ्ट साइड में तो कुछ था ही नहीं तो ये एम्प्टी सब एरे होगा जिससे मुझे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। फिर वापस से मैं क्या करूँगा, वापस से मैं इसको पिवट मानूंगा चार को, और वापस से मैं क्या करूँगा, इसको तोड़ूंगा। तो फास्ट फॉरवर्ड करके आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा कि मुझे सिर्फ आठ और बारह मिलेगा, और जब मैं आठ और बारह में पार्टीशनिंग करूँगा तो ये जो है ऑलरेडी सॉर्टेड हो जाएगा। और इसको भी लाल कलर से ही गोला करता हूँ। हाँ, तो यहाँ पर देखो मैंने इसको लाल कलर से ही गोला किया है। तो जब मैं ऐसा करूँगा तो आप लोगों को दिख रहा है कि आठ और बारह में जब पार्टीशनिंग लगाऊंगा तो आठ भी अपनी जगह पर ही रहेगा, ठीक है। तो आठ भी अपनी जगह पर रहा, चार भी अपनी जगह पर रहा, दो भी अपनी जगह पर रहा, एक भी अपनी जगह पर रहा। मुझे कितनी बार पार्टीशनिंग करनी पड़ी ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो मैं अगर गिनती करूँ कि मुझे कितनी बार पार्टीशनिंग करनी पड़ी तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। नंबर वन मुझे यहाँ पर पार्टीशनिंग करनी पड़ी, तो एक पार्टीशनिंग यहाँ पर आ गई, एक पार्टीशनिंग यहाँ पर आ गई, एक पार्टीशनिंग यहाँ पर आ गई, एक यहाँ पर आ गई। तो मुझे चार बार पार्टीशनिंग करनी पड़ी, ठीक है। तो for array of size N मुझे चार बार यहाँ पर पार्टीशनिंग करनी पड़ी, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर कितनी बार करनी पड़ी, एन माइनस वन टाइम्स में लिख देता हूँ, एन माइनस वन टाइम्स, ठीक है, एन माइनस वन टाइम्स मुझे पार्टीशनिंग करनी पड़ी। तो ये मुझे जो पार्टीशनिंग करनी पड़ी वो एन माइनस टाइम्स करनी पड़ी। अब अगर मुझे ये पता करना है कि quicksort की time complexity क्या है इस पर्टिकुलर केस में, जिसको मैंने worst case आप लोगों को बताया है, और जब हमारे ऑलरेडी सॉर्टेड हैं एलिमेंट्स तब quicksort की time complexity क्या होगी ये पता करने के लिए मुझे पार्टीशनिंग की time complexity पता होनी चाहिए। पार्टीशनिंग की time complexity क्या होगी? पार्टीशनिंग करने की time complexity होगी आपकी प्रोपोर्शनल टू एन, ठीक है। और मैं आप लोगों को बताता हूँ ऐसा क्यों होगा। मान लो आपके पास एक एरे है seven nine two eighty eight, ठीक है। पार्टीशनिंग के टाइम पे आप क्या करते हो, इसको पिवट मानते हो, यहाँ से आई को स्टार्ट करते हो चलाना, यहाँ से जे को स्टार्ट करते हो चलाना, इसको यहाँ इस डायरेक्शन में चलाते हो, इसको इस डायरेक्शन में चलाते हो, तब तक चलाते रहते हो जब तक आई और जे एक दूसरे को क्रॉस ना कर लें। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट यही होता है पार्टीशनिंग में, ठीक है। जो पार्टीशनिंग है वो कंपैरिजन्स करता है, किससे करता है, एलिमेंट का पिवट से कंपैरिजन करता है, यानी कि इन दोनों को कंपेयर करेगा। अगर सक्सेसफुल नहीं हुआ कंपैरिजन तो इन दोनों को कंपेयर करेगा। फिर सिमिलरली क्या करेगा, पिवट से इस एलिमेंट को कंपेयर करेगा जहां पर जे पॉइंट कर रहा है, और ऐसा ये सारे एलिमेंट्स के साथ करेगा। तो मैं ये बोल सकता हूँ सेफली यहाँ पर कि जो पार्टीशनिंग है हमारा, पार्टीशनिंग है some linear function of n, some linear function of n. अब पार्टीशनिंग में आप गिनती कर सकते हो कितने कंपैरिजन्स हुए, बट जितने भी कंपैरिजन्स हुए वो some linear function of n होंगे, यानी कि जितना बड़ा एरे उतने कंपैरिजन्स, ठीक है। ये आप देख सकते हो कि आई एक डायरेक्शन में जा रहा है, जे एक डायरेक्शन में जा रहा है। एग्जैक्टली आप काउंट भी कर सकते हो कितने कंपैरिजन करने पड़ेंगे पार्टीशनिंग में, बट मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे दिख रहा है साफ साफ कि some linear combination of n यहाँ पर मुझे मिलने वाला है, और मैं उसको मान लेता हूँ K one N plus K two, ठीक है। के वन के टू क्या है I don't care, but I know कि ये एक लीनियर फंक्शन है, नंबर ऑफ कंपैरिजन्स, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ partition, number of comparison in partition algorithm, ठीक है। यहाँ पर Algo लिख देता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ नंबर ऑफ कंपैरिजन्स, ठीक है, number of comparisons in partition algo, ठीक है, कितने कंपैरिजन्स हो रहे हैं और ऐसा कितनी बार हो रहा है, पार्टीशनिंग कितनी बार हो रही है, एन माइनस वन टाइम्स। तो time complexity के लिए अगर मुझे टोटल टाइम निकालना है इस पूरे quicksort के रन होने का, तो मैं कह सकता हूँ कि एन माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो इसको K one N plus K two, और ये होगा big O of N square, ये होगा बिग ओ ऑफ एन स्क्वायर। तो worst case में मुझे big O of N square time complexity देखने को मिल रही है, ठीक है। अब ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई कि worst case में बिग ओ ऑफ एन स्क्वायर है time complexity. अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि best case में time complexity क्या होगी। तो best case में time complexity को देखने के लिए मैं इसको अभी यहाँ से मिटा दूंगा सारा का सारा, तो मैं इसको रब कर देता हूँ, ठीक है, इसको मैं रब कर देता हूँ worst case को। और आप लोग जो है एक काम करो, अगर आप लोगों को इसका स्क्रीनशॉट चाहिए तो वीडियो से स्क्रीनशॉट ले लो, बट मैं कर रहा हूँ इसको अभी रब। I hope you don't mind, क्योंकि मुझे बनानी है जगह यहाँ पर, और कुछ इस तरह से मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है।
ओके, और इसको भी मिटा देता हूँ, ये सारा जो मैंने लिखा है इसको भी मिटा देता हूँ मैं, इसका भी कोई काम नहीं है अभी यहाँ पर, ये पूरा ले लेता हूँ लपेटे में और ये लो मिट गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, quicksort का जब एनालिसिस कर रहा हूँ तो मैं एलिमेंट्स को भी मिटा देता हूँ और आप लोग को भी पता चलेगा कि एलिमेंट्स को क्यों मिटा रहा हूँ, ठीक है। मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा कि जो अपना एरे मानूंगा, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से अपना एरे मानूंगा सच that best case हो, ठीक है, best case analysis, ठीक है, कुछ इस तरह से मुझे best case analysis करना है। और best case analysis करने के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि जब हम कर लेंगे एनालिसिस तो आपको पता चलेगा time complexity आएगी big of n log n. Aren't you scared already? Don't worry, आप लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं बताऊंगा ये लॉग एन कहाँ से आ रहा है और बहुत अच्छे से बताऊंगा, ठीक है। हमारे बेस्ट एनालिसिस में हम ये अज्यूम करते हैं कि जो एरे है वो दो टुकड़ों में टूटा, ठीक है, यानी कि जो पिवट है वो यहाँ पर आया, कैसे आया ये मुझे नहीं पता, बट best case में बस आ गया, ठीक है, और उसी को हम best case कह रहे हैं कि भाई जब, जब हर केस में पिवट बीचों बीच आ जाए वो best case है, ठीक है। अब वो क्या हमेशा होगा, कोई गारंटी नहीं है, होगा भी कि नहीं होगा, बट अगर हुआ तो वो हमारा best case है, यानी कि हम अगर बहुत लकी हो गए तो कुछ ऐसा हुआ कि एरे यहाँ से टूटेगा और ये टूटेगा in array of size two, in array of size two, यानी कि ये दो एलिमेंट्स का एरे और ये दो एलिमेंट्स का एरे, ठीक है। फिर वापस से दो एलिमेंट का एरे और दो एलिमेंट का एरे, मुझे एक बार पार्टीशनिंग करने की ज़रूरत है और वो अपने आप जगह पर लग जाएंगे एलिमेंट्स, ठीक है, ये आपको मालूम है। तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर एक बार पार्टीशनिंग मुझे करनी पड़ी, दो बार पार्टीशनिंग करनी पड़ी for n is equal to five where n is the size of the array. तो पाँच के लिए मुझे दो बार पार्टीशनिंग करनी पड़ी, ठीक है। यहाँ पर आप देखो, इस चीज़ को नोट करो। अब यहाँ पर मान लो मेरे पास होता एरे ऑफ साइज सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन को मैं दो टुकड़ों में तोड़ता। देखो जो हमारा पिवट होगा वो तो हमारा ऑलरेडी जगह पर होगा, तो सिक्सटीन को मैं एक तो आठ में तोड़ूंगा और एक सात में तोड़ूंगा। अब आपको आठ और आठ में क्यों नहीं तोड़ा, क्योंकि एक एलिमेंट तो हमारा ऑलरेडी सॉर्टेड है ना, एक एलिमेंट तो पिवट है, एक एलिमेंट को तो हमने लगा दिया ना पार्टीशनिंग करने के बाद जगह पर, उसको मैं क्यों नीचे लेकर आऊँगा। अगर आप quicksort में पार्टीशन एल्गोरिथम देखो तो आप देखोगे एक एलिमेंट कम लेते हैं, ठीक है। फिर फाइनली जब मैं इसको तोड़ूंगा आठ को, तो मैं चार प्लस चार में नहीं तोड़ूंगा, चार प्लस तीन में तोड़ूंगा, क्योंकि एक एलिमेंट तो जगह पर आ गया। सात को मैं छः बाई टू करूँगा, तीन और तीन में तोड़ूंगा, तीन और तीन छः, और एक एलिमेंट हटा दिया मैंने। क्यों हटाया? क्योंकि वो तो ऑलरेडी अपनी जगह पर आ गया। चार और तीन सात, एक एलिमेंट हटा दिया आठ में से, क्योंकि एक एलिमेंट तो ऑटोमेटिकली अपनी जगह पर आ गया, तभी मैंने आठ को चार और तीन में तोड़ा, चार और चार में नहीं तोड़ा। फिर फाइनली मैं क्या करूँगा, इसको भी तोड़ने की कोशिश करूँगा, एक एलिमेंट तो जगह पर आ गया तो ये टूटेगा दो और एक में, ठीक है, और ये टूटेगा किस में, एक और दो में, ये टूटेगा, इनफैक्ट एक और एक में टूटेगा, ये ये एक और एक में टूटेगा, I am sorry, तो थ्री है वो एक और एक में टूटेगा, एक और एक में टूटेगा, और ये एक और एक में यहाँ टूट जाएगा और एक और एक में यहाँ टूट जाएगा और फर्दर तोड़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब बाकी सॉर्ट हो चुके हैं। यार अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना। अब यहाँ पर आप लोग बताओ कि इस लेवल पर अगर मैं इस लेवल को इस तरह से डॉटेड लाइन से बना दूँ, ठीक है, तो इस लेवल पर बताओ कि मुझे कितनी बार पार्टीशनिंग करनी पड़ेगी। मुझे करनी पड़ेगी सिर्फ एक बार पार्टीशनिंग, और कितने साइज़ की पार्टीशनिंग करनी पड़ेगी? मुझे पार्टीशनिंग करनी पड़ेगी एरे ऑफ साइज एन, ठीक है। फिर मुझे यहाँ पर कितनी बार पार्टीशनिंग करनी पड़ेगी? मुझे दो बार पार्टीशनिंग करनी पड़ेगी for array of size N by two, ठीक है। फिर यहाँ कितनी बार पार्टीशनिंग करेगी? तीन बार मुझे पार्टीशनिंग करनी होगी, थ्री इंटू थ्री बार नहीं फोर टाइम्स करनी होगी, I am sorry, two to the power two times करनी होगी। तो मैं यहाँ पर two to the power two लिख देता हूँ और मैं यहाँ पर two to the power two लिख देता हूँ और यहाँ पर N divide by two to the power two, इतने इतने साइज़ की एरे की पार्टीशनिंग करनी पड़ेगी। अच्छा, अगर मैं पार्टीशनिंग टाइम की बात करूँ तो पार्टीशन करने का जो टाइम है जिसको मैंने टी एन बोला है वो एन के प्रोपोर्शनल है, तो मैं कह सकता हूँ K one N plus K two होगा, ठीक है, K one N plus K two होगा। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, टोटल टाइम निकाल लूँगा कि ये सारा काम करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है, उसको कैलकुलेट करते हैं। तो मुझे टी एन को जोड़ना है, तो मैं यहाँ पर total time for quick sort अगर निकालूँ, मैं यहाँ पर निकालता हूँ total time for quick sort in best case, total time quick sort के लिए वो टोटल टाइम किसके बराबर होगा, इन सब टाइम्स के बराबर होगा। यानी कि मैं आ, सम करूँ टी एन को टू इंटू इसको, ये इंटू इसको, तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ K one N plus K two, यानी कि मैंने टी एन की जगह ये वाला लिख दिया। फिर मैं लिखूँगा इसको ब्रैकेट में रखूँगा, फिर लिखूँगा plus two multiply by two multiply by T N by two, जो कि क्या है के वन इंटू क्या है एन बाई टू, ठीक है। अच्छा, मैं के टू को इग्नोर भी कर सकता हूँ क्योंकि ये सारे के सारे कॉन्स्टेंट्स के तौर पे एंड में आ जाएंगे, तो मैं इन सारे कॉन्स्टेंट्स को एंड में लिखूंगा और मैं इसको इग्नोर करूंगा अभी के लिए यहाँ से, ठीक है। और एंड में एक बड़ा कांस्टेंट मैं मान लूँगा, कांस्टेंट मैटर नहीं करते हैं टोटल टाइम में, इसलिए मैं इसको इग्नोर करूँगा। तो मैं सिर्फ इतना ही लिखूंगा, के वन एन लिखूंगा, फिर मैं लिखूंगा plus two to the power two into, यहाँ पर मैं लिखूंगा K one N by two two to the power two, ठीक है। और ये कहाँ तक जाएगा, अब ये कहाँ तक जाएगा इस बात को जानने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो टू है ये इससे कैंसिल हो जा रहा है, ये टू स्क्वायर इससे कैंसिल हो जा रहा है, तो यहाँ पर हमारे पास K one N K one N K one N ही बच रहा है at the end of the day, ठीक है। K one N K one N K one N ही हमारे पास बच रहा है, इसीलिए हमको बस ये पता करना है ये कितनी बार जाएगा, और ये कितनी बार जाएगा, till height of tree, till H times. H क्या है, हाइट ऑफ द ट्री, इस ट्री की हाइट, ठीक है। इस केस में क्या है, एक दो तीन चार, यानी कि इसमें चार लेवल्स हैं, ठीक है, चार लेवल्स हैं इसमें। हाइट ऑफ द ट्री कितनी बार कैसे हमें निकालना है ये मैं आप लोगों को बता दूंगा। हाइट ऑफ द ट्री कैसे निकालेंगे, लेकिन अभी मैं कुछ ऐसे कर सकता हूँ, H into K one N plus some other constant जो कि हमने इग्नोर किया, तो ये के वन इंटू एच के बराबर है। अब हाइट ऑफ द ट्री यहाँ पर लॉग एन होती है, ये आप लोगों को पता है। अगर आपने time complexity वाला वीडियो देखा है तो आप लोगों को पता होगा कि height of the tree log n के प्रोपोर्शनल होगी, इसीलिए ये हो जाएगा big of N log N, big of N log N. अगर आप लोगों को ये मुश्किल लगा तो एक बार और बताता हूँ, height of the tree log n क्यों होती है। देखो जब 16 था, जब एन की वैल्यू 16 थी तो 1 2 3 4 आई, ठीक है। लॉग 16 क्या होता है? लॉग 16 4 होता है। अगर आप 8 लोगे तो इसकी इतने ट्री की हाइट क्या आएगी, 1 2 3 आएगी, ठीक है। तो लॉग 8 क्या होता है, लॉग 2 बेस 8 क्या होता है, 3 होता है। और लॉग की बेस यहाँ पर 2 है क्योंकि हम 2 में तोड़ रहे हैं, इसलिए लॉग की बेस 2 ही लेनी पड़ेगी। मैंने time complexity वाले वीडियो में बहुत अच्छे से बता रखा है कि ये जो हाइट ऑफ द ट्री है वो क्यों होती है आपकी एन लॉग एन, हमने सॉरी लॉग एन क्यों होती है हाइट ऑफ द ट्री मैंने बता रखा है, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने जो है बहुत डिटेल में बात कर रखी है उस चीज़ की, तो मैं यहाँ पर उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहता। आप लोग जाकर time complexity वाले वीडियो में देख सकते हो। बट quicksort का जो best case analysis है वो big O of N log N आता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप में से कई लोगों को ये चीज़ मुश्किल लगेगी और आप लोगों को परेशानी हो रही होगी कि यार ये मैंने प्रूफ कैसे किया। एक बार और बताता हूँ कि यार इस प्रूफ में मैंने क्या किया। सबसे पहले मैंने क्या किया, साइज़ एन का एरे लिया, फिर मैंने उसको देखा कि वो कितनी बार टूट रहा है, कितनी बार पार्टीशनिंग हो रही है, ठीक है। फिर मैंने ये देखा कि हम एन साइज़ के एरे को कितनी बार पार्टीशन कर रहे हैं, एन बाई टू साइज़ के एरे को कितनी बार पार्टीशन कर रहे हैं, एन बाई फोर साइज़ के एरे को कितनी बार पार्टीशन कर रहे हैं, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर निकाला, ठीक है। ये करने के बाद मैंने क्या किया, पार्टीशन टाइम निकाला, पार्टीशन टाइम निकाला K one N plus K two, और ये मैंने आप लोगों को बताया कि जो पार्टीशन टाइम होता है वो एन के प्रोपोर्शनल होता है, ये मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले बताया था। तो जब ये मैं फार्मूला रखूँगा, जब ये फार्मूला मैं रखूँगा अपने इसमें, यानी कि इन सबको सम करूँगा, यानी कि ये प्लस ये प्लस ये एच टाइम्स, तभी मैंने एच टाइम्स लिया यहाँ पर, तो कितनी, कितना आएगा ये, यहाँ पर ये के वन एन आ रहा है, कितनी बार आ रहा है, K one N H times आ रहा है, और इसीलिए ये big O of N log N हो जाएगा। तो इस तरह से quicksort की जो time complexity है best case में वो big O of N log N होगी। क्या ये केस हमको हमेशा मिलेगा? नहीं, हमको ये केस हमेशा नहीं मिलेगा। क्या ये केस जो है quicksort का आ, हमको कभी नहीं मिलेगा? ऐसा नहीं है, मिल भी सकता है, बट अगर मिल गया तो best case है ये, एन लॉग एन में आपका एरे जो है वो सॉर्ट हो जाएगा। लेकिन worst case तब होगा जब एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है, और वो मैंने बताया बिग ऑफ एन स्क्वायर में होगा। एक बात यहाँ पर और बता देता हूँ आप लोगों को कि जो average case time complexity है, average case वो होती है big of N log N.
average case भी big of n log n होती है। और इस चीज़ को आप प्रूव कर सकते हो, मैंने आप लोगों को time complexity वाले वीडियो में कैसे प्रूव करते हैं बताया है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, but again if you want you can try, but I hope कि आप लोगों को best case, worst case, average case यहाँ पर समझ में आ गया। average case का जब आप प्रूव करोगे तो थोड़ा सा मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस कॉम्प्लिकेटेड से बन सकते हैं, बट अगेन डूएबल यार, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं हो पाएगा, ठीक है। यहाँ पर जब हमने ये इस तरह से एनालिसिस करके इसको कर दिया तो वो भी हो जाएगा, ठीक है। बट आप लोगों के दिमाग में ये होना चाहिए, best case में big of n log n, average case में again big of n log n, और worst case में एन स्क्वायर, ठीक है। ये quicksort की time complexity होती है यहाँ पर, ठीक है। तो ये हम लोगों ने जो है I hope अच्छी तरह से समझ लिया। अगर आप लोगों ने इसको नहीं समझा तो मैं कहूँगा एक बार और देख लो यार वीडियो को। तो अब बात कर लेते हैं क्या quicksort स्टेबल है, क्या quicksort यहाँ पर स्टेबल है हमारा, देख लेते हैं इस बात को भी, इस चीज़ को भी ज़रा सा गौर कर लेते हैं क्या quicksort स्टेबल है या नहीं है। देखो क्या होता है, मैं यहाँ पर आप लोगों को एक केस लेके दिखाता हूँ और फिर आप लोगों को पता चलेगा quicksort स्टेबल है या नहीं है। मान लो मेरे पास एक एरे है यहाँ पर, ठीक है, और वो एरे कुछ इस तरह से दिखता है, वो है टू एट नाइन और उसके बाद मान लो ट्वेल्व और यहाँ पर टू, ठीक है। तो यहाँ से मैं टू से बड़ा ढूंढूंगा एक, और यहाँ से मैं टू से छोटा या उसके बराबर ढूंढूंगा एक, तो मुझे ये वाला मिल जाएगा। तो मैं एक काम करता हूँ, इस वाले टू को रेड कलर से लिख देता हूँ, ठीक है, इस वाले टू को मैं रेड कलर से लिखता हूँ। और जब मैं स्वैप करूँगा, ये जो आई यहाँ है जे यहाँ है, तो मैं क्या करूँगा, मैं स्वैप करूँगा आई को जे से, ठीक है, आई को जे से स्वैप करूँगा, तो टू को मैं यहाँ ले आऊँगा, आठ को यहाँ ले आऊँगा, आ जाओ कर देते हैं ये काम, टू को मैं यहाँ ले आऊँगा, आठ को मैं यहाँ ले आऊँगा, ठीक है। उसके बाद मैं अपने आई को आगे बढ़ाऊंगा, मैं कोई बड़ा एलिमेंट ढूंढूंगा, बड़ा एलिमेंट मुझे जो है यहाँ पर मिल जाएगा, छोटा एलिमेंट ढूंढूंगा, छोटा एलिमेंट मुझे या फिर बराबर एलिमेंट पिवट से यहाँ मुझे मिल जाएगा। फिर हम क्या करते हैं, जे से रिप्लेस कर देते हैं इसको, तो यहाँ पर देखो ये इन्होंने अपनी पोजीशन जो है चेंज कर ली। तो अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूँ तो quicksort is not stable, ठीक है, quicksort is not stable, यहाँ पर लिख देता हूँ is not stable. और क्यों नहीं है स्टेबल, ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि यार पहले काला पहले आ रहा था, लाल बाद में आ रहा था, अब लाल पहले आ गया और ये बाद में आ गया, ठीक है। तो quicksort is not stable, ये आपके एरे के एलिमेंट्स का ऑर्डर चेंज कर देगा, तो इट इज़ नॉट स्टेबल, ठीक है। क्या ये इन प्लेस एल्गोरिदम है? Quicksort is definitely in place algorithm, क्योंकि ये एक्स्ट्रा स्पेस नहीं ले रहा है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं quicksort is in place algorithm, is an in place algorithm. अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक और बात ये बताना चाहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप लोग quicksort को जब परफॉर्म कर रहे हो तो पिवट पहले ही एलिमेंट को लेना है, आप आखिरी एलिमेंट को भी पिवट ले सकते हो और आप रैंडमाइज्ड quicksort भी यूज़ कर सकते हो जिसमें पिवट एक रैंडम एलिमेंट होता है, तो ये काम भी आप लोग कर सकते हो। सो I hope कि quicksort समझ में आ गया आप लोगों को, एनालिसिस भी हम लोगों ने कर लिया, best case, average case, worst case complexity भी आपको समझ में आ गई।
यहाँ पर एक बात और बोलना चाहूँगा आप लोगों को, अगर आप लोगों को ये सब चीज़ें थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रही हैं और एक्चुअल एल्गोरिथम समझ में आ गया तो मैं कहूँगा कि आप लोग थोड़ा सा कुछ टाइम के लिए स्किप कर सकते हो। ये जो प्रूफ है इसका best case, average case, worst case आप रिमेंबर रख सकते हो। बट अगेन ये बहुत इंट्यूटिव तरीके से मैंने बताया, तो वीडियो को एक बार देखना ज़रूर कंसीडर करना। और क्योंकि यहाँ पर बेसिकली मैंने क्या बताया, सबसे पहले पार्टीशनिंग बिग ऑफ एन है, फिर मैंने यहाँ पर एक फार्मूला बनाया है कि यार आप जो हो एन बाई टू वाला जो आपका एरे है उसको आप दो बार सॉर्ट कर रहे हो, एन बाई फोर को चार बार कर रहे हो, तो क्या हो रहा है कि यहाँ पर ये लीनियर फंक्शन बन जा रहा है और कितनी बार सम हो रहा है ये linear function log n time sum हो रहा है, तो इसलिए ये big of n log n आपका बन जा रहा है फंक्शन, ठीक है। सो इसको ज़रूर कंसिडर करना एक बार और आप लोग। एट द सेम टाइम अगर आप लोगों ने अभी तक ये डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम की playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको ज़रूर एक्सेस करना। उसी के साथ साथ आप लोगों ने अगर मेरा quicksort का वीडियो नहीं देखा एक्चुअल तो उसको ज़रूर देखना, कोड भी मैंने उसी वीडियो में डाल रखा है quicksort की इंप्लीमेंटेशन और बाकी के sorting algorithms, bubble sort, selection sort, insertion sort, quick sort और सॉर्टिंग एल्गोरिथम को किस तरह से एक्चुअल में आप कंपेयर करते हो एक दूसरे से, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को और वीडियोस में बता रखी है। तो playlist एक्सेस करना मत भूलना। और अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक करते हो तो दिल से खुशी होती है, लाइक ज़रूर करना इस वीडियो को। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.